स्टार्ट हो चुका है और 2022 की सबसे बेस्ट गाड़ियाँ फरवरी 2022 में लॉन्च होने वाली हैं, जिसमें से आपकी टाटा मोटर्स, हुंडई, किया के अलावा कुछ मल्टीनेशनल कंपनियों की गाड़ियाँ भी हैं, जो first in segment, feature, comfort और इसके अलावा सेफ्टी के साथ लॉन्च होंगी। और इसमें फर्स्ट गाड़ी है आपकी वोल्वो कार इंडिया की एक्सी फोर्टी, जो कि एक फुल्ली इलेक्ट्रिक गाड़ी है और मार्केट में ये सबसे धाकड़ गाड़ी है इलेक्ट्रिक सेगमेंट में, प्रीमियम सेगमेंट के अंदर, जिसमें आपको 150 किलोवाट का इलेक्ट्रिक मोटर, 402 bhp की मैक्सिमम पावर और 660 एनएम का पीक टॉर्क मिलता है। रेंज की बात करें तो इसमें 78 किलोवाट का बैटरी पैक है, जो 418 किलोमीटर की रेंज देता है सिंगल चार्जिंग पर। और दोस्तों, इस कार को ग्राहकों को फास्ट चार्जिंग का विकल्प भी है, जिसमें 40 मिनट के अंदर गाड़ी 80 परसेंट तक चार्ज हो सकती है, यानी कि 40 मिनट चार्ज करने के बाद में अप्रॉक्स 300 प्लस जिसे चलाया जा सकता है। और ये एक लग्जरी टाइप की इलेक्ट्रिक एसयूवी गाड़ी है, जिसमें इनबिल्ट गूगल असिस्टेंट फीचर है, जिसकी मदद से आप गाड़ी के सारे कमांड को, फीचर्स को एक्सेस कर सकते हैं। तो काफ़ी शानदार ये गाड़ी हो। पंद्रह फरवरी को इस गाड़ी को लॉन्च किया जा रहा है। नेक्स्ट है मारुति की ऑल्टो, जिसे लेटेस्ट अपग्रेड के साथ 2022 ऑल्टो के रूप में पेश किया जा रहा है। और दोस्तों, ये गाड़ी मारुति जिसे लॉन्च करने वाली है, इसका काफ़ी इंतजार हो रहा है, क्योंकि इसमें अब ज़्यादा स्पेस और नए फीचर्स मिलने वाले हैं। और जहां तक इसके बारे में इंफॉर्मेशन है, इस गाड़ी को फरवरी में लॉन्च किया जा रहा है। नेक्स्ट जनरेशन मारुति ऑल्टो, और इसके अब तक कई वर्जन आ चुके हैं और अब इसमें काफ़ी सारे बदलावों के साथ ज़्यादा स्पेस और लेटेस्ट फीचर्स भी आने वाले हैं। फिलहाल इसकी भारतीय सड़कों पर टेस्टिंग के दौरान जो झलक मिल रही है और जो इसके बारे में इंफॉर्मेशन अपडेट हो रही है, ये मारुति की सबसे सस्ती कार अब बिल्कुल ऑल न्यू अवतार के साथ में लॉन्च होने वाली है, जो मौजूदा ऑल्टो से ज़्यादा स्पेस वाली होगी और लाइट वेट हार्टेक्ट प्लेटफार्म पर डेवलप करके इस कार के लुक को काफ़ी इन्हेंस किया जा रहा है। और साथ ही इसमें लेटेस्ट फीचर के साथ में ड्यूल जेट इंजन भी दिया जाएगा, जो इसकी उपयोगिता में चार चांद लगाने वाला होने वाला है। जिसके बाद ये कार स्विफ्ट जैसी कारों के स्तर की हो जाएगी और मौजूदा मॉडल की अपेक्षा नई ऑल्टो में कंपनी नई सेलेरियो की तरह ज़्यादा माइलेज पर भी फोकस करेगी। इसके अलावा इसका सीएनजी वेरिएंट भी लॉन्च किया जाएगा। और इसी के साथ मारुति की एक और गाड़ी है जो है आपकी सोलियो, जो कि बिल्कुल आप कह सकते हैं वैगनार के सेगमेंट की होने वाली है, जिसमें मोनोटोन और ड्यूल टोन कलर ऑप्शंस मिलने वाले हैं। और इसके अंदर ऑटोमेटिक एसी, नाइन इंच का infotainment system, keyless entry, power steering, sliding door और सिक्स स्पीकर का साउंड सिस्टम होगा। माइलेज की बात करें तो 21 का ये माइलेज देने वाली है और 1.2 लीटर का इंजन इसके अंदर मिलेगा।
जो 91 पीएस की मैक्सिमम पावर और 6000 आरपीएम पर 118 एनएम का टॉर्क जनरेट करेगा। इसके अलावा गाड़ी में ड्यूल एयरबैग्स के साथ एसआरएस एयरबैग्स भी हैं और इस गाड़ी के अंदर यानी मारुति सोलियो के अंदर front disc brake, hill hold control, 360 degree view camera और सिक्योरिटी अलार्म सिस्टम मिलने वाला है। तो इसके बारे में एक शॉर्ट सा अपडेट। और दोस्तों इसके बाद में नेक्स्ट है आपकी लेक्सस एन एक्स 2022 जो कि 12 फरवरी को लॉन्च की जा रही है। और एसयूवी सेगमेंट में ये सबसे ज़्यादा धाकड़ हाइब्रिड एसयूवी बेहद शानदार लुक और फीचर्स के मामले में होने वाली है। और ये कंपनी की थर्ड हाइब्रिड कार है। इससे पहले कंपनी तीन अन्य मॉडल यानी ई एस, आर एक्स और एल एक्स सेल कर रही है, जिसमें दो कार हाइब्रिड हैं और इंटरनेशनल मार्केट में ये पहले से ही सेल की जा रही है। और ये लेक्सस की सबसे छोटी एसयूवी है और भारत में कंपनी की सबसे सस्ती कार यानी तीसरी कार होने वाली है। बात करें इसकी पावर के बारे में तो इसमें 2.5 लीटर का फोर सिलेंडर पेट्रोल इंजन, एक इलेक्ट्रिक मोटर है जो 194 bhp की पावर जनरेट करता है। इस कार का सीधा मुकाबला है मर्सिडीज GLA और ऑडी क्यू जैसी कारों से होने वाला है। तो इस गाड़ी को भी लॉन्च किया जा रहा है फरवरी के अंदर। इसके बारे में इंफॉर्मेशन है कि 15 फरवरी के आसपास इसे लॉन्च कर दिया जाएगा। इसके बाद है एक और पॉपुलर गाड़ी जो लॉन्च होने वाली है और जिसका काफ़ी वेट भी है, किया मोटर्स की किया कैरेंस, जिसे 3 फरवरी के आसपास लॉन्च किया जा रहा है। और भारत में ये किया मोटर्स की फोर्थ कार है और ये भारत में आंध्र प्रदेश के अनंतपुर में ऑटोमेकर के स्थानीय प्लांट में यानी लोकल रूप से बनाई गई है। और भारत में दक्षिण कोरियाई ब्रांड की यानी कि सेल्टोस, कार्निवाल और सोनेट के बाद चौथी पैसेंजर कार है। और सोनेट और सेल्टोस की तरह कैरेंस एक made in India for the world उत्पाद है। इसमें कई ऐसे फीचर्स हैं जो इस श्रेणी की किसी कार में फर्स्ट टाइम मिलने वाले हैं, तो काफ़ी अच्छा ऑप्शंस होगा। इसकी खासियत के बारे में आपको बता देते हैं। इसका डायनामिक और बोल्ड डिज़ाइन एसयूवी जैसा रोड प्रेजेंस है। वहीं इसका इंटीरियर डिज़ाइन बहुपयोगी फीचर से भरा हुआ है। किया कैरेंस पेट्रोल डीजल दोनों पावर ट्रेन में मिलने वाली है। सेवन स्पीड का डीसीटी और सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है। इसके अलावा next generation Kia connect app जैसी connectivity features, flexible seating options, under tray sliding type seat और retractable seat belt table, rear door spot lamp और थर्ड रो में बॉटल और गैजेट होल्डर जैसी सुविधा इसके अंदर मिलने वाली हैं। और क्लास लीडिंग फीचर्स हैं इस गाड़ी के अंदर, जिसमें 10.25 इंच का touch screen navigation system, eight speaker का बॉस का प्रीमियम साउंड सिस्टम और 64 कलर वाली एम्बिएंट मूड लाइटिंग मिलने वाली है। High secured safety standard package हैं जैसे कि six airbag, E S C, V S M, H S C, D B C, A B S, B S M और सभी ट्रिम्स में ऑल व्हील में डिस्क ब्रेक मिलने वाले हैं। डिटेल्स वीडियो आपके लिए शीघ्र शेयर की जा रही है। और दोस्तों नेक्स्ट है इसके बाद में BMW की एक्स सिक्स एम फिफ्टी।
जिसके अंदर उनतीस सौ अट्ठानवे सीसी का इंजन है 335.25 bhp की पावर है, ट्रांसमिशन ऑटोमेटिक मिलता है, फाइव सीटें हैं, ऑल एयरबैग मिलने वाले हैं और 450 एनएम का ये टॉर्क देती है और लग्जरी टाइप की ये गाड़ी होने वाली है, जैसे कि BMW की होती हैं। और नेक्स्ट है इसके बाद में 15 फरवरी को BMW की X6 लॉन्च की जा रही है। नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन है महिंद्रा XUV 300 turbo sports के बारे में और ये गाड़ी भी 15 फरवरी के आसपास लॉन्च की जाएगी। बात करते हैं इसके फीचर्स और पावर के बारे में। और X U V three hundred turbo sports में स्पोर्ट्स में उस इंजन का इस्तेमाल किया जा रहा है और दोस्तों कंपनी कार के सभी वेरिएंट में इसका इस्तेमाल करेगी। ये कार W four, W six, W eight और डब्ल्यू एट ऑप्शनल वेरिएंट में मिलने वाली है। तो काफ़ी शानदार फीचर और पावर के साथ है, जिसमें आपको 1.2 लीटर का 110 एचपी का पावर और 200 एनएम का टॉर्क मिलेगा। और डीजल और डीजल और पेट्रोल के दोनों के ऑप्शंस मिलने वाले हैं। डीजल में है आपका 1.5 लीटर डीजल इंजन जो 117 bhp की पावर और 300 एनएम का टॉर्क देता है। और बाद में बताया जाता है कि इसमें आपको AMT का विकल्प भी मिलेगा। फिलहाल बात करें इसके बारे में तो आपको dual airbags, EBD, ABS, cornering braking control, LED tail lamps, ISOFIX child seat mount, split folding rear seat और इसके अलावा इस गाड़ी के अंदर आपको मिलेगा remote locking system, Bluetooth, USB, USX in steering mounted control, blue sense app, four speaker, remote key, wheel cap, roof rails और हाई माउंटेड स्टॉप लैंप के साथ में rear spoiler, follow me headlamp और एडवांस इंफोटेनमेंट सिस्टम। तो ये है ऑल टू ऑल वो गाड़ियां जो फरवरी 2022 में लॉन्च की जाने वाली हैं। तो आप इनमें से किस गाड़ी को परचेज करना चाहते हैं या किस गाड़ी के बारे में डिटेल्स जानना चाहते हैं कमेंट्स में लिख सकते हैं। इसके अलावा अन्य कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए परचेजिंग के बारे में तो आप बिल्कुल हमारे इंस्टाग्राम को ज्वाइन करके वहां से इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं, लाइव हमारे साथ चैट भी कर सकते हैं। और अगर आप शेयर करना चाहते हैं अपने द्वारा ऑन की गई, अपने द्वारा यूज की जा रही किसी भी गाड़ी के बारे में लॉन्ग टाइम एक्सपीरियंस को सभी के साथ शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर जाकर आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आपकी इन्फॉर्मेशन हमारी टीम द्वारा सेलेक्ट की जाएगी और उसके आधार पर आपकी वीडियो सभी सब्सक्राइबर के साथ चैनल पर शेयर की जाएगी। तो मिलते हैं दोस्तों इसी तरह की एक्टिव इन्फॉर्मेशन के साथ। तो जल्द मिलते हैं next automobiles news information update के साथ। नमस्कार दोस्तों, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को शेयर और लाइक करना ना भूलें।